आज हम लोग देखेंगे कि वायरलेस हार्ट ये टेकनलोजी कैसे काम करती है लास्ट लिक्चर में जो हम लोग ने देखा था विच इस दो फॉंक्शनल व्यूपॉइंट एन इंफॉर्मेशनल व्यूपॉइंट देन उसके बाद हम लोग अभी से देखेंगे कि फ्रिक्वे कोटेकर व्यूपॉइंट अभी टाप लोगों ने वायरलेस ट्क्नलोजीश देखे वोगे वायरलेस डिवाइसे मो कानेक्टेट नहीं करते और जो डिवाइस फ्रिक्वेसी पे वर्क होते हैं या फिर उनका जो फंक्शेडिक्वेडीस है यह बेस्ट होता है इं के लिए आपको जो support करता है या फिर जो platform रहता है that is frequency okay तो यह frequency हम लोग hearts में count करते है that is hz उसका unit है और यह जो frequency रहती है यह ऐसे आप लोग बूल सकते हैं कि यह layer रहता है कि यह layer through आप काम करोगे और वो frequency से आपका जो devices से वो connect हो जाते है तो exactly frequency याने क्या तो frequency याने signals कि जैसे आप लोग mobile phone यूज़ करते हैं आपके mobile phone में एक sim card रहता है और यह sim card के उपर एक digital number रहता है जब भी आप लोग किसे से call करते हो किसी का number dial करते हो तो वो जो number रहता है उसका एक IP address रहता है और जो frequency मतलब कि जो आप लोग service provider यूज़ करते हैं जैसे कि कोई ATL यूज़ करता है कोई IDA यूज़ करता है तो वो service provider का जो frequency है वो frequency में आपका जो IP address है mobile का वो search करके फिर आपका जो call है वो connect होता है तो वो हर एक SIM card के लिए आपको एक unique number मिलता है जो आपका mobile number रहता है ये mobile number थूँ आपका mobile number आपके device को जो है network में identify करने का काम करता है तो ये जो network रहता है तो ये network याने signals तो ये जो analog and digital signals रहते है ये जब एक दूसरे के साथ connect होते है तब हमारा call जो है connect होता है तो इसी तरीके से जो आप लोग frequency के उपर काम करते हैं तो wireless heart ये भी एक frequency है जो multi vendor या भी interoperability wireless standard भी काम होता है और ये real time mesh networking में काम करती है तो ये जो frequency है ये हमेशा mesh networking में काम करती है और mesh networking का meaning ये रहता है कि आपके एक server रहता है और वो server के अंडर multiple PCs connect रहता है multiple याने बहुत सारे PCs connected रहता है तो ये जो mesh networking रहता है ये mesh networking के लिए wireless heart ये technology काम करती है wireless heart is a secure multi vendor interoperable wireless standard featuring real time mesh networking and wireless heart designed to provide the highly reliable low latency ultra low power connectivity for challenging the process and monitoring and automation application तो जब भी आप लोगों को automated application याने कि जिसके लिए आप लोग wire का use नहीं करते हो ऐसे application जब आप लोग use करते हो तो उसके पीछे wireless heart technology रहती है wireless heart use the failed problem IEEE802 radio technology deterministic scheduling frequency temporal and path diversity to achieve the reliable deterministic data transfer using very little power तो अभी तक आप लोग जब भी wire connection के technologies को use करते हो तो उस तायम पे क्या रहता है कि सपोज आपका wire cut हो गया कभी network slow हो गया तो आपकी devices काम करना बद करते हैं for example जैसे पहले के समयाने में हम लोग telephone use करने के telephone के उपर हमारा जिसको आप लोग call कर रहे उसका number print होनेगा और वह wired connection रहने का मतलब कि आप को पता होगा कि जो telephone रहते थे उसका हम लोग wire से connect कर देते और उसका wire हमारे service provider के पास से आता था और अगर अभी के इसने आप लोग देखोंगे तो जैसे हम इतना wifi connection है दो तरह के wifi connection आपको मिलते एक रहता है wired और एक रहता है wireless wired connection जब भी आप लोग लेते हैं तो आपके जो घर के उपर वो एक ऐसे device लगा के जाता है जिसको AP device बोलता है वो AP device signal capture करता है फिर वो wire through आपके laptop में वगेरा इंटरनेट चलता है wireless connection यानि क्या कि जब आप लोग डोंगल यूज करते है या फिर आप लोग wireless router यूज करते है कि एक router पे आप लोग 50 mobile को जो है connect कर सकते हैं तो यह क्या है signal जो ट्रांसपर होते है या फिर signals जो low power के उपर चलते है ऐसे जो signals रहते है वो wireless hurt signal रहते है यानि इसके अंदर आप ल device से दूसरे devices में with very little power यानि power consumption से होगा आपका जो battery backup है वो अच्छा मिलेगा आपको प्लस आपका जो काम है यह भी बहुत जल्दी हो जाएगा ओके तो ऐसी frequency कौन सी है तो LTE तो LTE ऐसी frequency है जो wireless heart technology या फिर wireless heart technology को support करती है तो LTE यानि light emitting diet मतलब कि इसके अंदर क्या रहता है कि आपका जो device रहता है वो कम power में बहुत जादा work करता है और इसका example है जैसे 4G technology अभी हम लोग जो यूज करते है तो 4G के mobile जो रहते है comparatively 3G के mobile आप लोग कुछ experience किया चीज को या अपने 3G का मोबाइल यूज किया है अपने 4G का मोबाइल यूज किया है तो आप लोग देख सकते कि 4G का मोबाइल बहुत जादा स्मूध रहता है comparatively 3G mobile कि उसका internet भी fast चलेगा आपका वीडियो बफर भी नहीं होगा because इसके अंदर जो signal pass होते है जो frequency पर ही 4G network चलता है वो frequency fast work होती है तो वायरले साट का सबसे बेस्ट एक जामपल है 4G technology लेन वो 4G technology में भी अभी अपगरेशन आया है सो नाव यूज करें अभी च चलेख चलेशन आपका अल्सों अलसों, दा 5G is the largest generation of cellular connectivity, 3G is the standard organization responsible for the generation and maintenance the mobile telephone standard including 4G, LTE and 5G तो 5G जो टेकनोलोजी है जो अभी के कुछ Android को सपोर्ट करती है अपने फोन को इतने जल्दी सपोर्ट नहीं करेगी क्यों नहीं करेगी विकाज उसका जो लेयर है जो अभी बन रहा है उसकी जो फ्रिक्वेंसी अभी क्रेट हो रही है वो उतनी जादा अभी पावर्फुल नहीं हो गई है कि वो फोर्जी के मोबाइल को भी सपोप करेगी फिलाल जो न्यू डिवाइस अभी मार्केट में आते उन में आपको 5G टेक्नोलोजी मिलती है तो यह 5G टेकनोलोजी क्या है तो यह एक रेडियो फिक्वेंसी है यह अनलोग औन डिजितल सिगनाश पास करेगी और वो जो लेयर पे पास करोगी ताट इस एट लेयर मतलब कि वह एट लेयर पे काम करता है और इसके लिए इसके technology में आपको double speed में मेलेगा तो यह क्यों possible है या फिर यह क्यों होता है just because of the wireless heart technologies ऐसे बहुत सारे technologies है उसमें से एक example है wireless heart radio frequency और यह radio frequency signal को transmit करने का काम करती है जिससे आपके connections जो है wireless create होते हैं को कि